हलो दूस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में दूस्तों अगर आप अश्वगंदा की खेती करने जा रहे हो तो आपको मैं दू महत्वपुन जानकरी इस वीडियो की मात्यम से देना चाहूंगा दूस्तों यहिए कि और अश्वगंदा का सिट्रीटमेंट कैसे करते हैं और अगर विडियो की पेहले से डल हुआ है इसनकरे एबげ जो इसको किसा सकते हैं तो दोस्तों त्राइक का फंगी उसको सकते हैं तो उसको कैसे करना है दोस्तों मैं एक किलो बीच कर आपको बताता हूं आदा लेटर पानी ले लए उसमें 5-10 ग्राम फंगी उसमें पानी को चिप चिपा कर देता जिससे कि जो फफुन नाशी वह आपके बीज में इसली चिपक जाएगा तो आदा लीटर पानी में 10 ग्राम आपका फफुन नाशी डालिए और उसमें 50 ग्राम गुर्ड डालके एक किलो बीज में आपके उसमें मिला दीजिए अच्छे से और उसमें 2 किलो रेती में जो पुरा आपने बीज मिला के पानी के साथ मिला दीजिए और अच्छा सा हाथ से लिए दोस्तों तो उससे कि आपका पुरा रेती पर आपका फंगी साइट और यह मिल जाएगा तो जो यह हो एक ऑप्षिनल है अगर आप मिलाना चाते तो कर भी सक पाली पर ज्ञादा ही आपकी जमीन में पाली हो जाता है तो उससे आपका कई ने कई बीज में फफुल लग जाते हैं तो फंगी साइड जो फफुल नाशी रेता है वो आपको बीच को फफुल लगने से रोकता है और उसका जर्मिनेशन भी अच्छा होता है यह दोस्तों अगर आप यूज करना चाहते तो यूज का सकते हैं और जो मेरे वीडियो बना के रखा था मेरे वह उसकी लिंक भी आप आपको लगाना है अगर दोस्तों मैं बात करता हूँ कि दू तरीकी से आप अच्छा प्रगनदा लगा सकते हूँ एक तो आप गरड बनाके जू आने वाले विडियो में आपको बताहूंँगा दोस्तों आप छिड़का विदी उसका भी मेरा वीडियो डलो वाई चैनल पर उसकी भी लिंक कर डिस्क्रिप्शन में देदूंगा दोस्तों यह आपके उपर है कि आप छिड़का विदी से अश्वगंदा बोना चाहते हैं फिर गरड से दोस्तों जैसे कि मैं आपको बोलू अच्छी पगड़ भी मिलती है और उसमें यह एक जल भराव की स्तिति में आपका अस्वगंदा सड़ता भी नहीं है तो दोस्तों वह दोनों काम रहता है उसका फाइदा बहुत सारे हैं जो मैं आपको आने विडियो में बताते जाओंगा अगर आप ऐसे छिड़का विद में दोस्तों आप किस तरीके से लगाना है आपको एक गरड़ बनानी रहेगी उसके अंदर जैसे जो मैंने वीडियो डालवा उसमें गरड़ बनाते जाते हूं उसके साथ में पीछे मिट्टे भी हलके हलके चड़ानी पड़ती है क्या फिर दो इंचे के सम्तिंग तो उसम अब उसको उंडा गाड़ते हैं तो भी ने उटता है और ऊपर रहता तो दोस्तों दिक्कत यह आती है कि अगर वह उपर रहे जाएगा तो पानी के साथ में बहुत हलका रहता तो उपर ऊटके कहीं बैज जाएगा तो आपका उपतानी अश्वगंदा दोस्तों एक और ची दिन चार चार दिन में क्योंकि दोस्तों जो आश्वगंदा है 14-15 दिन के बाद में आपको जमीन से अंकुरित होता हुआ दिखेगा तो दो चार दिन में पानी देते रिजिए जमीन में नमी बनाते रही है अगर कई इसी कंडिशन है कि जहां बहुत ज्यादा नमी आ गई तो दोस्तों वहाँ पानी निकासे की भी विवस्ता करने पड़ी है आपको